नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत anvira education youtube channel पर और मैं संपत लेड आप सभी के लिए आज पांच नई भर्तियों की अपडेट लेके हाजिर हो चुका हूं। आशा करता हूं आप सभी को ये वीडियो है वो हेल्पफुल लगेगा, अच्छा होगा तो आप इसको दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा। और नए साल पर हम जो है पचास हजार का सब्सक्राइबर टारगेट लेके चल रहे हैं, तो प्लीज़ आप सभी जो है इसको भी पूरा करने में हमारी जरूर मदद कीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो सबसे पहली धमाकेदार अपडेट आप सभी के लिए dsssb के द्वारा एक और नए सब्जेक्ट टीचर की जो वैकेंसी है वो रिलीज कर दी गई है। आप देख सकते हैं यहाँ पर आप डेट आज ही की डेट है आपके 19 दिसंबर की, जिसके अंतर्गत आप अगर इसके अंदर अप्लाई करना चाहते हैं इस पोस्ट के अंतर्गत, ठीक है, नौ बटा बाईस की पोस्ट है और इसके अंदर अगर आप अप्लाई करना चाहें तो इसके लिए आपके 3 जनवरी से लेकर आपके 1 फरवरी तक का आपको समय मिलने वाला है। 3 जनवरी से 1 फरवरी तक का पोस्ट जो है वो आपके है पीजीटी इकोनॉमिक्स की फीमेल के लिए कैंडिडेट के लिए है, ग्रुप बी की पोस्ट है और इसमें आपको अड़तालीस का बहुत शानदार पे ग्रेड इसके अंदर देखने को मिलेगा, ठीक है। और आप डायरेक्टली इसके अंदर जनरल में भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ओबीसी की एक सीट इसके अंदर है, एसटी की दो है, टोटल छह पोस्ट और दो पीडब्ल्यूडी की इसके अंदर इंक्लूड है, याद रखिएगा। इसको अप्लाई करने के लिए आप D D S S S B dot Delhi dot government dot in की ऑफिशियल जो करंट साइट वैकेंसी है उस पर जाके आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बाकी इसके अंदर देख सकते हैं आप अप्लाई करने के लिए आपके पास मास्टर डिग्री या डिप्लोमा आपके पास होना जरूरी है संबंधित विषय के लिए, ठीक है। और कोई भी इसके अंदर अलग से डिजायरेबल क्वालिफिकेशन, मतलब कोई भी अलग से क्वालिफिकेशन इसमें नहीं मांगी गई है, ठीक है। और तीन साल का इसके अंदर आपका पास जो है टीचिंग एक्सपीरियंस जो है इसके अंदर आपको रखना जरूरी है। इसके अलावा आगे बात करते हैं हम यहाँ पर ओडिशा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा जो है वैकेंसी को रिलीज किया गया है, जिसके लिए अगर आप अप्लाई करना चाहें तो इसके लिए आप ग्यारह दिसंबर से लेकर नौ जनवरी तक अप्लाई कर सकते हो। पोस्ट इसके अंदर आप देख सकते हो टीजीटी आर्ट्स, पीसीएम और सीबीजेड की है, जिसमें आपको पैंतीस हजार चार सौ रुपये पर मंथ सैलरी मिलेगा लेवल नाइन के अनुसार। इसके अलावा आपके Hindi teacher, Sanskrit teacher, Telugu teacher और उर्दू टीचर की पोस्ट हैं, पैंतीस हजार चार सौ से लेकर पैंतीस हजार चार सौ रुपये का जो है इसके अंदर सैलरी मिलेगा आपको। फिजिकल एजुकेशन टीचर पीईटी की इसके अंदर आपको मिलने वाला है उनतीस हजार दो सौ रुपये के हिसाब से लेवल एट की सैलरी इसके अंदर मिलेगी आपको। उड़ीसा स्टाफ सिलेक्शन की पोस्ट है, याद रखिएगा इसके अंदर। और यहाँ पर आप देख सकते हो जो पोस्ट हैं वो सब्जेक्ट वाइज, ठीक है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, सीबीजेड है आपके, Hindi, Sanskrit, PET, physical education teacher है, उर्दू, तेलुगु की इसके अंदर पोस्ट है यहाँ पर आपको दे रखी है। टोटल पोस्ट है यहाँ पर आपको दे चार हजार चौवन पोस्ट इसके अंदर आपको देखने को मिल रही है। तो आप जो भी साथी इसके अंदर अप्लाई करना चाहें वो इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। बाकी सारी इंफॉर्मेशन इसमें रखी है, ठीक है। टीजीटी के लिए अगर आप जा रहे हो तो बैचलर डिग्री हर सब्जेक्ट के लिए आपके पास होनी अनिवार्य है, ठीक है, विद बीएड, याद रखिएगा। जिस सब्जेक्ट में जा रहे हो उसके लिए आपके पास BEd degree plus bachelor degree उस सब्जेक्ट की होना अनिवार्य है टीजीटी में।
इसके बाद बात करते हैं हम हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के अंतर्गत जो है वैकेंसी रिलीज की गई है, हैदराबाद लोकेशन की है, जिसमें आपके डिप्लोमा ट्रेनिंग इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है, टेक्नीशियन ट्रेनिंग इलेक्ट्रॉनिक्स है, टर्नर है, फिटर है, असिस्टेंट ट्रेनिंग है, असिस्टेंट एडमिन ट्रेनिंग इसके अंदर आपके दे रखा है, ठीक है, असिस्टेंट अकाउंट ट्रेनिंग है और नर्सिंग ट्रेनिंग की इसके अंदर, और इसके अलावा लैब टेक्नीशियन ट्रेनिंग की भी इसके अंदर पोस्ट है आपको देखने को मिलने वाली है। इसके लिए अगर आप अप्लाई करना चाहें तो इसके अंदर दे रखा है कि आपके पास जो है each post of the recognise technical board या यूनिवर्सिटी फॉर द बिफोर एक दस मतलब एक अक्टूबर से लेकर एक अक्टूबर से पहले की जो है आपके पास जो है डिग्री होना आपके पास या उसकी क्वालिफिकेशन होना अनिवार्य, ऊपर क्वालिफिकेशन सारी लिखी हुई है, ठीक है। कुछ एक पोस्ट में डिग्री अलाउ है और कुछ एक पोस्ट में आप अगर आईटी अगर आप पास हैं तो भी आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। पचास परसेंट का जो है क्राइटेरिया इसके अंदर रखा हुआ है कम से कम के लिए। एज लिमिट इसके अंदर ट्वेंटी एट ईयर्स के जो कैंडिडेट हैं वो इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है भाई। बाकी सारा इन्फॉर्मेशन दे रखा है सैलरी वगैरह का, जिस कैटेगरी में आप आते हैं तो उस कैटेगरी यहाँ पर आपको सैलरी दे रखा है और सभी नोटिफिकेशन को आप हमारे टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिएगा। आगे बात करते हैं हम यहाँ पर आपके enrolment for inter apprentice apprenticeship training in designate traded, ठीक है। आपके जो भी इस ट्रेड्स के अंदर नवल शिप यार्ड के अंतर्गत जो वैकेंसी है इसके अंदर अलग अलग देख लीजिए आप, कारपेंटर है, इलेक्ट्रीशियन है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक्स की है, फिटर है, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी या इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम इसके अंदर आ जाता है, या broad base basic training in information technology computer related ये पोस्ट यहाँ पर है। इसके अलावा आपके इसके आ, इसके बाद आपके देखो इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक्स है, मैकेनिस्ट है, मैकेनिक डीजल है, मैकेनिक मशीन टूल मेंटेनेंस है, आपके मोटर व्हीकल है, रेफ्रिजरेटर एंड एसी है, पेंटर है, प्लम्बर है, सीट मेटल वर्कर है, ठीक है। इसके अलावा आपके सीविंग टेक्नोलॉजी और ड्रेस मेकिंग है, वेल्डर है। तो टोटल आपके 150 पोस्ट में इसके अंदर आपको पोस्ट है, वैकेंसी जो है देखने को मिलने वाली है भाई। यहाँ पर आप देख सकते हो सारी वैकेंसी जिसके रखी है, तीस साल के जो युवा है वो इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आईटीआई पास जो कैंडिडेट है वो इसके अंदर भी अप्लाई कर पाएंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है आपके, ठीक है। और लास्ट जो पोस्ट है वो आपके उड़ीसा स्टाफ सिलेक्शन के द्वारा ये भी वैकेंसी जो है सीजीएल के लिए कंबाइंड ग्रुप ग्रेजुएट लेवल के जो कैंडिडेट है उसके लिए यहाँ पर जो है वैकेंसी रिलीज की गई। आप चाहे तो इसको भी देख सकते हैं आप, इकतीस बारह से लेकर अट्ठाईस जनवरी तक जो है इसके अंदर आप अप्लाई कर सकते हो। पोस्ट देख लीजिए, इसके अंदर आर्टिस्ट है, असिस्टेंट कोडर डेवलपमेंट ऑफिसर है, असिस्टेंट प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर है, ठीक है, इंस्पेक्टर लीगल मेट्रोलॉजी है, लेबोरेटरी असिस्टेंट है, सीनियर लेबोरेटरी असिस्टेंट है, सीनियर इकोनॉमिक इन्वेस्टिगेटर है, अकाउंट असिस्टेंट है, अनाउंसर है, जूनियर लाइब्रेरियन है, लाइब्रेरियन है, ठीक है, मार्केट इंटेलिजेंस इंस्पेक्टर है और स्क्राइब की इसके अंदर पोस्ट है आपको देखने को मिलने वाली है भाई। जो भी साथ इसके अंदर अप्लाई करना चाहें और जिस भी वैकेंसी के बारे में अगर आप इंफॉर्मेशन चाहते हो तो आप नीचे कमेंट में भी लिख सकते हो या फिर आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके भी इन सारी चीज़ों को पता कर सकते हो। क्या भाई? तो अगर आपको ये आज का वीडियो अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ इसको अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइबर टारगेट को पूरा करने के लिए प्लीज़ आप जरूर सपोर्ट करते रहें, इस वीडियो को आगे जरूर शेयर करते रहें। जय हिंद, जय भारत।